नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ मकर लगन व मकर राशि के जातकों के लिए वर्ष 2022 का राशिफल। सबसे पहले आपको वर्ष 2022 की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। मेरी परमपिता परमात्मा से ये प्रार्थना है कि आपके जो भी प्रॉब्लम चल रही थी वर्ष 2020 या 2021 में, वो प्रॉब्लम आपकी वर्ष 2022 में ख़त्म हो जाए। आप जिन कामों को पूरा करना चाहते थे उन कामों को आप करने में सफलता मिले। जो आपकी इच्छा थी वो इच्छा आपकी इस वर्ष पूरी हो जाए, क्योंकि इस वर्ष देवगुरु बृहस्पति आपकी इच्छा पूर्ति के भाव को देखेंगे, जो एक शुभ संकेत आ रहा है। तो हम देखते हैं कि मकर लगन व मकर राशि के लिए वर्ष 2022 कैसा जाएगा। मकर लगन का क्या अर्थ है कि आपकी जन्म कुंडली में ये जो पहला भाव है जिसको लगन कहते हैं, इसमें अगर 10 नंबर का अंक लिखा है इसका अर्थ है आपका मकर लगन है। और अगर इसमें चंद्रमा बैठा है इसका अर्थ है आपकी मकर राशि। यानी अगर आपका मकर लगन है तो भी आप ये वीडियो देख सकते हैं, और अगर आपकी मकर राशि है तो भी आप ये वीडियो देख सकते हैं। मकर लगन व राशि के लिए मेरा ये मानना है कि वर्ष 2022 में वर्ष के आरंभ में ही 1 जनवरी से ही आपके लिए कैरियर में आगे बढ़ने का समय है। इसलिए मैंने आपके लिए पूरे महीने निकाल के रखे हैं कि वर्ष में कौन-कौन से शुभ समय हैं जब आपको कैरियर में ग्रोथ मिलेगी। वो शुभ समय है जनवरी, फरवरी, मार्च, उसमें भी 12 अप्रैल तक लगातार, यानी 1 जनवरी से लेकर 12 अप्रैल तक आपके पास लगातार समय है जब तक देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में है। जनवरी, फरवरी, मार्च, 12 अप्रैल, और उसके बाद मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर। मई, जून, जुलाई और अगस्त, सितंबर वो समय है जब देवगुरु बृहस्पति मीन राशि में वक्री होंगे। वो मीन राशि में जब वक्री होंगे तो वो कुंभ राशि का इफेक्ट देंगे, जो आपके लिए शुभ संकेत होगा। तो वर्ष 2022 में मकर लगन व राशि के जातकों के लिए कैरियर में आगे बढ़ने का समय है। अगर आप मकर लगन व राशि के जातक हैं और आपके पास जॉब नहीं थी तो प्रयास करिए, वर्ष के आरंभ में ही आपको जॉब मिल सकती है। और आपको लग रहा है कि हम प्रयास कर रहे हैं, हमें पूरा रिजल्ट नहीं मिल रहा, तो उपाय के तौर पर विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करिए। बुध आपके भाग्येश बनते हैं। अगर आप अपने भाग्येश को मजबूत कर लेंगे तो आपका काम जल्दी बनेगा, कामों की बाधाएं दूर होंगी। रोज विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करिए। और अगर आपको लगे कि आप विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ नहीं कर सकते तो कम से कम विष्णु सहस्त्रनाम को सुन तो सकते हैं। यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो उपलब्ध हैं जिनमें आप विष्णु सहस्त्रनाम को सुन भी सकते हैं, लेकिन अगर आप पाठ करेंगे तो आपको बढ़िया फल मिलेगा। विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करिए, आपको निश्चित तौर पे वर्ष 2022 में जॉब मिल जाएगी, क्योंकि आपके पास समय देखिए जनवरी, फरवरी, मार्च, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, यानी 3 और 3 6, 8 महीने ऐसे हैं कि जब आपके काम बन सकते हैं। तो एक वर्ष में 8 महीने होना इस बात का संकेत है कि मकर लगन व राशि के जातकों को जो है वर्ष 2022 में कैरियर में आगे बढ़ने का पूरा मिलेगा। आप अगर ऐसी जॉब को ढूंढना चाहते हैं जिसमें आपको ज़्यादा सैलरी मिले, वो आपकी इच्छा भी पूरी हो सकती है, क्योंकि अप्रैल से देवगुरु बृहस्पति जो तीसरे भाव में आएंगे वो आपके सप्तम को देखेंगे। सप्तम भाव होता है हमारा पद प्राप्ति का भाव, जिसमें हमें कोई महत्वपूर्ण पद की प्राप्ति हो सकती है। साथ ही गुरु की दृष्टि आपके लाभ भाव पर होगी, इच्छा पूर्ति के भाव पर, यानी आपको वर्ष 2022 में ऐसी जॉब मिल सकती है जिस जॉब की आप तलाश कर रहे थे, जो आपके स्टेटस की थी, जिसमें आपको आपके अनुकूल सैलरी थी। कैरियर के लिए समय बहुत अच्छा है। और मकर लगन व राशि के वो जातक जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, प्रतियोगिता परीक्षा दे रहे हैं, अगर वर्ष 2022 में उनकी प्रतियोगिता हो, परीक्षा होती है और उसमें ये समय आता है जनवरी, फरवरी, मार्च, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, तो मान के चलिए आपके लिए सफलता का प्रतिशत काफ़ी हद तक बढ़ जाएगा और आप तेजी से अपना पढ़ाई कर पाएंगे। और हायर एजुकेशन के भाव को भी देवगुरु बृहस्पति देखेंगे, तो आप अगर कोई रिसर्च वगैरह करते हैं या पीएचडी वगैरह कर रहे हैं, उसमें भी आपको सफलता मिल सकती है और आपका पीएचडी का काम इस वर्ष पूरा हो सकता है। अप्रैल से आपके सब चतुर्थ और दशम भाव में राहु केतु का एक्सिस आ जाएगा, तो मेरा ये मानना है कि मकर लगन व राशि के जातक जो कि सरकारी नौकरी में है, उनका अप्रैल के बाद ट्रांसफर की संभावना बनती है। और एक तो ट्रांसफर की संभावना बनती है, साथ ही मकर लगन व राशि के वो जातक जो कि विदेश जाने में इंटरेस्टेड थे, वो अप्रैल के बाद विदेश जा सकते हैं। उनके लिए विदेश जाने का समय आ गया। विदेश यात्रा में या विदेश में जो जॉब ढूंढ रहे थे उनको विदेश में जॉब मिल सकती है। ये वर्ष आपके लिए धन के लिए बड़ा शुभ रहेगा। आपकी आर्थिक स्थिति बड़ी सुदृढ़ होगी। वर्ष का जब आरंभ होगा तो देवगुरु बृहस्पति धन भाव पर होंगे और एकादश भाव में केतु होंगे। आगे चल के देवगुरु बृहस्पति जो मीन राशि में आएंगे, उनकी दृष्टि तब भी आपके लाभ भाव पर होगी। तो ऐसी स्थिति में वर्ष भर आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी। आप इस वर्ष जो जॉब भी करने की कोशिश करेंगे वो भी आपको उतने पैसे की मिल जाएगी जितने पैसे की आपको जॉब की तलाश थी। वर्ष धन के लिए आपके लिए इस वर्ष बहुत अच्छा है। शनि महाराज लगन पर चल रहे हैं और देवगुरु बृहस्पति तीसरे भाव में आ जाएंगे अप्रैल से और उनकी सप्तम भाव पर दृष्टि होगी, तो विवाह के लिए बिल्कुल सही गोचर बना हुआ है। अगर आपकी कुंडली में दशाएं भी विवाह की चल रही होंगी तो आपका वर्ष 2022 में विवाह तय हो सकता है। गुरु देवगुरु बृहस्पति अपनी अमृत दृष्टि सप्तम भाव में देंगे और अपनी सप्तम भाव में अपनी उच्च राशि को देखेंगे तो वर्ष भर आपको दाम्पत्य सुख उत्तम मिलेगा, जीवन साथी से आपका सामंजस्य रहेगा। अप्रैल में पंचम भाव से राहु हट जाएंगे तो प्रेम संबंधों में आपको सफलता मिलेगी। प्रेम संबंधों में किसी प्रकार की कोई गलतफहमी थी, कोई तनाव था, वो सारे आपके दूर होंगे। संतान से जुड़ी आपकी कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी। और आपको अचानक, जैसे आप किसी ऐसी शेयर मार्केट में या स्टॉक मार्केट में पैसा लगाते हैं जहाँ से अचानक धन वगैरह आता है, अगर वहां से कोई पैसा आने में व्यवधान आ रहा था तो वह व्यवधान भी खत्म होगा और आपका काम तेजी से होगा।
अगर आपका कोई कोर्ट केस चल रहा है तो वर्ष 2022 में कोर्ट केस के लिए जो शुभ समय निकल कर आता है वो आता है जनवरी, फरवरी, मार्च। अगर जनवरी, फरवरी, मार्च में आपकी कोर्ट केस की डेट आती है तो वो समय आपके लिए शुभ रहेगा और जनवरी, फरवरी, मार्च के बाद 12 अप्रैल तक आपके लिए कोर्ट केस के लिए समय शुभ है। लेकिन उसके बाद अगर आपकी कोर्ट केस की डेट आती है तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखने की जरूरत है। अप्रैल से जो आपका चतुर्थ और दशम भाव राहु केतु के अक्ष में आ जाएगा, तो इसमें थोड़ा सा ध्यान रखिए कि अप्रैल के बाद कार्यस्थल पर थोड़ी सी सावधानी आपको रखनी पड़ेगी, क्योंकि जब केतु दशम भाव पे विचरण करते हैं तो शत्रु जो है ना, कार्यस्थल पर शत्रु थोड़े से प्रबल हो जाते हैं, क्योंकि केतु की दृष्टि आपके छठे भाव पर रहेगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, केतु की नौवीं दृष्टि आपके छठे भाव पर रहेगी और राहु की दृष्टि आपके अष्टम भाव पर रहेगी। तो राहु केतु जैसे पापी गिरे जब आपके चतुर्थ और दशम भाव को बांध लेते हैं आपस में, तो एक तो ये जगह छुड़वा देते हैं, स्थान परिवर्तन करा देते हैं, आपकी विदेश यात्रा हो जाएगी या नौकरी में ट्रांसफर हो जाएगा, या कई बार आपके शत्रु थोड़े प्रबल हो जाते हैं जो आपको नौकरी में आपको हानि पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो अपने शत्रुओं को थोड़ा सा बांध के रखिए और अगर आपको लगे कि शत्रु आपको ज़्यादा परेशानी दे रहे हैं तो आप रोज जो है बजरंग बाण का पाठ कर सकते हैं, जिसके कारण आपके शत्रु जो है थम जाएंगे और शत्रु आपको बिल्कुल हानि नहीं पहुंचा पाएंगे। तो मेरा यह मानना है कि अगर आप मकर लगन व मकर राशि के जातक हैं तो वर्ष 2022 आपके लिए बहुत बढ़िया जाने वाला है। ये समय ऐसा है कि जब वर्ष के आरंभ में ही आपको कैरियर में आगे बढ़ने का स्कोप मिलेगा, आपको जॉब मिल सकती है, आपको वैसी जॉब मिल सकती है जो आप चाहते हैं। विदेश में भी प्रयास करिए तो विदेश में भी जॉब मिल सकती है, लेकिन हाँ, सरकारी नौकरी में है तो ट्रांसफर की संभावना बनती है। वैवाहिक जीवन का दाम्पत्य सुख आपको पूरा मिलेगा, साथ ही जो अपने विवाह के लिए प्रयासरत थे उनका विवाह भी तय हो सकता है। तो ओवरऑल वर्ष 2022 आपके लिए काफ़ी अच्छा आया है। इस वर्ष का समय उठ-, फायदा उठाइए और इस वर्ष का जो शुभ समय जिसमें आपके काम बनते दिखाई दे रहे हैं वो मैं दोबारा रिपीट कर दूं, जनवरी 1 जनवरी से लेकर 12 अप्रैल, यानी जनवरी, फरवरी, मार्च, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये वो समय है जब आपके काम तेजी से बनेंगे। अगर इस समय पे आप कोई भी काम का प्रयास करते हैं, अपनी जॉब बदलते हैं या कहीं व्यापार में किसी काम, नए काम की शुरुआत करते हैं, कोई नई इन्वेस्टमेंट करते हैं, कोई नई पार्टनरशिप करते हैं, तो आपको निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था, आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।